एकदम डारेक बोलू दिल से बोलू आज अपने एक इनसान होने पर शरम सी आ रहे हैं एक प्यारी सी छोटी सी छुटी बिताए अपने फैमिली के साथ केप दाउन से लोटा बहुत मन से आप सबी को नए साल की मुबारिक बात दी अपनी बेटी को गोध में उठाए एरपोर एक बेटी का बाप हूँ और ना भी होता तो शायद यही कहता है कि जो समाज अपनी औरतों को इज़त नहीं दे सकता उसे अपने आपको इनसानी समाज कहने का कोई आग नहीं है और सबसे ज़्यादा शरम की बात पता क्या है कुछ लोग रहा चलते किसी लड़की की हैरस्मेंट को भी जस्टिफाई करने की आउकात रखते हैं सले लड़की ने छोटे कपड़े पहने क्यों? लड़की रात में घर से बार गई क्यों? अरे शरम करो यार छोटे किसी लड़की के कपड़े नहीं छोटे आपकी सोच है भवा न करे जो बैंगलोर में हुआ है वो कभी आपके वेहन आपकी बेटी के साथ हो ये बत्तमिजी करने वाले लोग किसी दूसरे प्लानेट से नहीं है ये हमारे यहां से ही है आपके और मेरे जैसे घरों से ही है हम सब के बीच में ही गूमते हैं ये दरिंदे अभी भी वक्त पैसो दर जाओ याद रखना जिस दिन इस देश की बेटी ने पलट के जवाब दिया न अगर तुमारी अकल ठिकाने आजाएगी अकल ठिकाने नहीं सुद्रों के तो बात भूल जाओ सीधा उपर सिधार जाओगी और लड़कियों से भी मैं कुछ कहना चाहूँगा लड़कियां किसी भी तरह लड़कों से अपने आपको कमजोर मत समझते अपनी सुरक्षा के लिए पूरी तरह काबिल बच सकती हैं ऐसी चोटी और आसान टेक्नीक्स हैं लड़कों को समालने के इन मार्शालाट वे किसी के बाप में दम नहीं कि आपकी मर्जी के बिना आपको हाथ भी लगा सके आपको डरना नहीं है आप किसी से कम नहीं है बस अलर्ट रहो सर्फ डिफेंस सीको और हाँ अगली बार आपके कपड़ों पे आपको कोई ग्यान देने की कोशिश करें ना तो उसे कहना कि अपनी अडवाइस को अपने पास रखें and mind your own business तैंक यू जय है